नमस्कार साथियों, आशा करता हूँ सब अच्छे होंगे। देखिएगा, आज हम चर्चा करेंगे एक ऐसे सेगमेंट पर जो यूपीएससी के एस्पिरेंट की जो जर्नी जब स्टार्ट करता है तो सबसे बड़ी समस्या उसके सामने यही आती है कि हम अपनी जर्नी को स्टार्ट कैसे करें, जर्नी को स्टार्ट करने के साथ हमें पढ़ाई कैसे करनी चाहिए। फिर एक वर्ड आता है कि हमें NCERT पढ़नी चाहिए, बट डिपेंड करते हैं कि NCERT पढ़ें कैसे, NCERT पढ़ने का तरीका क्या है। क्या ias के लिए, पीसीएस के लिए NCERT बनी है या बेसिक एग्जाम के लिए NCERT बनी है? वो क्लास नंबर 6 की NCERT से हमें ias के लिए क्या पूछा जा सकता है? ये बहुत सारे ऐसे गंभीर सवाल बन जाते हैं जिनका सवाल का निचोड़ जो है आपको इस वीडियो में सारा मिल जाएगा। लास्ट तक देखिएगा और साथ में जानिएगा कि NCERT पढ़ने का स्ट्रक्चर क्या होता है। हो सकता है कि आपने NCERT एक बार, दो बार, तीन बार पढ़ रखी हो, लेकिन देखिएगा NCERT ias के लिए नहीं बनी, लेकिन ias के लिए उसमें से क्या निकालना है ये तुम्हारे ऊपर डिपेंड है। जब तक आपकी बेस्ट डायरेक्शन नहीं होगी, बेस्ट स्ट्रेटेजी नहीं होगी, बेस्ट प्लानिंग नहीं होगी, तो सिलेक्शन की आपकी डेप्थ नॉलेज आप उसको गेन नहीं कर पाओगे। और जब डेप्थ नॉलेज आप गेन नहीं कर पाओगे तो क्या होगा, आपके सामने समस्या यही निकल के आएगी कि बार बार आप फेल होते हुए चले जाओगे, कोई कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा आपको। इसलिए आज हम समझेंगे कि NCERT को हमें पढ़ना कैसे चाहिए, NCERT के NOTES कैसे बनाएं। NCERT अगर आप ऐसे पढ़ते हैं तो ये डेफिनेटली है कि वहां से आने वाले प्रश्नों को आराम से टैकल कर पाएंगे। I think you know कि आपको पता है कि यहाँ पे यूपीएससी के prelims में 25 से 30 प्रश्न डायरेक्टली कहाँ से, NCERT से आते हैं। मेंस का तो स्ट्रक्चर है ही, वो व्यवहारिक अंदाज, वो लिखने का तरीका, वो क्रमबद्धता के साथ आपके पास डाटा, वो शब्दावली, वो एक प्रमाणित स्रोत के साथ जो NCERT आपको देती है वो आपको कहीं किसी ऑथेंटिक किताब में नहीं मिलेगा। तो NCERT पढ़नी क्यों चाहिए, कैसे पढ़नी चाहिए, सारी बातें हम लोग इस वीडियो में करेंगे, राइट। तो देखो, सबसे पॉइंट निकल के ये आ जाता है कि हमें NCERT पढ़नी क्यों चाहिए। तो सबके जहन में, दिमाग में आता है कि सर NCERT हम इसलिए पढ़ते हैं हमें बेसिक ज्ञान हो जाए, बट नहीं। सिर्फ सबसे बड़ी पॉइंट आता है कि सिंपल लैंग्वेज में जो आपका व्यवहारिक अंदाज है, आपका एक प्रकार से जो इंग्लिश लैंग्वेज के हैं, जो हिंदी मीडियम के हैं, या एक देखा जाए तो एक प्रकार से हम उन व्यवहारिक अंदाज को सिंपल मेथड से ऐसे समझते हैं जैसे कोई हमें कोई एग्जाम्पल के सापेक्ष में कोई समझाता है। इसीलिए NCERT सिंपल लैंग्वेज में क्या है, प्रिंटेड है, और सिंप्लीफाइड लैंग्वेज होने की वजह से क्या होती है, आप उसको अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड कर पाते हैं। इसलिए NCERT बहुत जरूरी है। यहाँ से NCERT के अंतर्गत अंतर्गत देखा जाए तो एक्सटेंसिव जो रिसर्च है, एक छोटी सी बात सोचिए, किसी भी किताब के पीछे किसी भी राइटर का 1 2 3 4 10 5 लोगों को हो सकता है, लेकिन यहाँ पूरे ब्यूरोक्रेट्स टाइप के या फिर जजेस, रिटायर्ड जजेस, तो एक टीम होती है, उस टीम पीछे उसकी रिसर्च करती है और रिसर्च करने के बाद एक दिमाग का व्यापक विकास करने के पर्पज से NCERT को प्रिंट किया जाता है। इसीलिए यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट चीज निकल के यहाँ आ जाती है। दूसरी बात, ऑथेंटिक स्रोत है। आप प्रमाणिक स्रोत किसको मानेंगे, किसी किताब को मानेंगे या किसको मानेंगे? तो आप प्रमाणिक स्रोत के रूप में आप NCERT को प्रमाणिक स्रोत मानेंगे। इसलिए NCERT वो प्रमाणिक स्रोत देती है जो सही गलत को स्पष्ट करती है, सही है गलत है। इसीलिए ऑथेंटिक किताब से अच्छा है कि NCERT पढ़े और NCERT के बाद ऑथेंटिक किताब पढ़े, राइट। उसके बाद यहाँ से आता है स्टैंडर्ड बुक। आपको पता होगा जितनी भी जितने भी क्वेश्चन हैं, सारे क्वेश्चन जो है कहीं ना कहीं NCERT के टॉपिक से इंटरलिंक होते हैं।
डिपेंड करता है कि जब आप तैयारी करते हैं तो आपने बेसिक जब नॉलेज इकट्ठा कर लोगे तो उसमें एडवांस नॉलेज को जोड़ना पड़ेगा। तो एडवांस नॉलेज जोड़ने जुड़, तब जुड़ेगी जब आपका बेसिक रेडी होगा। जब बेसिक रेडी नहीं है, जब आपकी नींव मजबूत नहीं है, आपका नींव नींव कमजोर है, मकान कितना ही बड़ा खड़ा कर लो या नहीं खड़ा हो पाएगा, ये बहुत सारे पॉइंट निकल के बन जाते हैं। करेक्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पॉइंट निकल के आता है कि NCERT आपको कहीं ना कहीं चेक के सापेक्ष में करेक्ट इन्फॉर्मेशन देती है, वो क्रमबद्धता के साथ देती हैं, बेहतर शब्दावली के साथ देती हैं। इवन कहा जाए तो यहाँ पर ऐसे अंदाज में समझाया जाता है जो यूपीएससी की डिमांड है और यही यूपीएससी डिमांड करता है। Good for the understanding concept. जब भी कोई कंसेप्ट देखो, होता है कभी-कभी हमारी जो बातें समझने में नहीं आ पाती हैं, उसके लिए जरूरी होता है एग्जाम्पल बेस्ड समझाना। जब हम छोटे बच्चों को समझाते हैं तो उसको एग्जाम्पल देते हैं, देखो ऐसे ना करके ऐसे करेंगे तो कितना बेनिफिट्स होगा, लॉस होगा। तो एग्जाम्पल से हमारे दिमाग में क्या होता है, चीज़ें पिक्चर बन जाती हैं। आपने जब किसी फिल्म मूवी को देखा होगा तो वहाँ पे भी एग्जाम्पल बेस पे वहाँ भी एक कहानी होती है, स्क्रिप्ट होती है जो हमारे दिमाग में स्टोर हो जाती है। वही सारी कहानी NCERT में दी गई होती है। यहाँ से all keyword in the book must be noted. जितने भी कीवर्ड हैं ध्यान रखना जो एग्जाम के लिए पॉइंटेड हैं वो हमें देखने पड़ेंगे। तो NCERT बहुत जरूरी है, मैं कह सकता हूं, जो आपको पढ़नी चाहिए, लेकिन डिपेंड करते हैं कि पढ़नी कैसे चाहिए। History, geography, economy, polity, science, environmental, ये ऐसी NCERT जो आपको पढ़नी चाहिए। लेकिन ध्यान रखिएगा क्लास नंबर नाइन्थ की इकोनॉमी की NCERT देखिएगा, ये है इकोनॉमी के नाइन्थ की NCERT. आपके सामने चैप्टर क्या है, टॉपिक जो कवर करेंगे। एक पहले टॉपिक में क्या है, स्टोरी ऑफ विलेज पालमपुर की स्टोरी दे रखी है, पीपल और रिसर्च रिसोर्स दे रखा है, पॉवर्टी ऐसे चैलेंजेस दे रखा है, एंड फूड सिक्योरिटी। अब आपके पास ये चार टॉपिक आपको देख रहे हैं NCERT क्लास नंबर नाइन्थ की इकोनॉमी में। आप सोचिएगा इसलिए कैसे कैसे निकालें NCERT एग्जाम के लिए कैसे इंपॉर्टेंट निकालना है। तो इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है जो आपको यहाँ कवर करते हैं देखिएगा, वो कौन से टॉपिक कवर करने हैं, मात्र यहाँ पे people as resource, poverty as challenge, food security in India, तीन टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं जो आपको यहाँ पे कवर करने हैं। ये किसके लिए कवर करने हैं, तो यहाँ लिखा है देखिएगा जीएस थ्री के लिए कवर करने हैं। किस सापेक्ष में कवर होंगे, Indian economy and issues related to the planning, या यहाँ पे रिसोर्सेज के रूप में, ग्रोथ के रूप में, डेवलपमेंट के रूप में। तो यानी क्लास नंबर नाइन्थ की NCERT में चार टॉपिक में से तीन टॉपिक पढ़ने हैं, उसको हिट कहाँ करना है ये आपके सामने निकल के आ रहा है। और ये सारे प्रश्न जो है देखिएगा, यहाँ अगर हम prelims के सापेक्ष में देखें, मेंस के सापेक्ष में देखें, तो सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। देखो ये prelims में क्वेश्चन देखो आ रखा है और ये NCERT क्लास नंबर नाइन से दे रखा है। और क्या क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, यील्ड is measure, यानी कह सकते हैं एक प्रकार से उपज को किस रूप में मापा जाता है। ये आपके सामने चार ऑप्शन है। एक वर्ष के दौरान भूमि के दिए गए टुकड़ों पर उत्पादित फसल। तो ये क्वेश्चन क्या रहा है, डायरेक्टली इंटरलिंक हो रहा है किससे, क्लास नंबर नाइन्थ की NCERT से। तो ये आपको यहाँ एक इस सिनेरियो बनाना पड़ेगा कि हमें NCERT को पढ़ने का तरीका क्या होना चाहिए, हमें कैसे पढ़ना चाहिए, कैसे नहीं पढ़ना चाहिए। क्लास नंबर ये टेंथ की NCERT देख लीजिए, आपको देखने को मिल रहा होगा, आपने देखी भी होगी ये। अब इसकी NCERT में यहाँ पे जो टॉपिक है वो जीएस थ्री से कवर हो जाएंगे डायरेक्टली। अब ये टॉपिक होंगे जहां जहां से कवर हो जाएंगे। अब सपोज करो जीएस थ्री पढ़ रहे हो, वहां डेवलपमेंट पढ़ रहे हो, तो क्लास नंबर टेंथ की NCERT उठाओगे, नाइन्थ की NCERT उठाओगे, डेवलपमेंट पढ़ के उसको कवर कर डालोगे। तो यही चीजें हमें यहाँ करनी है। कौन कौन से चैप्टर हैं आपके सामने, यहाँ पांच चैप्टर हैं। अब ये पांच चैप्टर में क्या पांच के पांच पढ़ने हैं? अभी मैं आपको ये भी बता दूंगा इस चैप्टर में से कौन सी चीजें पढ़नी, कौन सी नहीं पढ़नी, कौन सी छोड़नी। ये बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल के आ जाता है। अब देखो इंपॉर्टेंट चैप्टर क्या है, डेवलपमेंट को पढ़ना है, sector of the Indian economy, money and trade को पढ़ना है, कंज्यूमर क्रेडिट को पढ़ना है, बाकी इसमें से कुछ भी नहीं पढ़ना, देख लीजिएगा। तो यानी यहाँ से प्रश्न देखिए डायरेक्टली prelims नहीं, मेंस नहीं, सारे प्रश्न यहाँ कवर करते चले जाएँगे कि जो बाजार की गतिविधियाँ हैं, देखिए क्वेश्चन निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, करेक्ट क्या है आपसे पूछा गया है, तीन स्टे-, चार स्टेटमेंट है, बताइएगा। तो मैं आपको ये दिखा रहा हूँ कि किस टॉपिक को इंपॉर्टेंट है और किस कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं है, क्या हमको छोड़ना है, क्या हमको पढ़ना है, ये NCERT आपको डिफाइन करती है। और ऊपर से देखिए कैसे हम NCERT को पढ़ना चाहिए, मैं आपको बता दूँ। यहाँ इकोनॉमी, ज्योग्राफी, पॉलिटी कुछ भी हो, देखो इकोनॉमी की बात करेंगे तो इकोनॉमी क्लास नंबर आपने देखा होगा यहाँ पे इलेवन के NCERT है, ये चैप्टर है, यहाँ पे एट, नाइन, टेन चैप्टर है, और टेन चैप्टर से कितने चैप्टर कवर करने हैं आपके सामने देखिएगा। अगर हम बात करें यहाँ से पॉलिटिक, पॉलिटिक NCERT क्लास नंबर आपने देखा इलेवन के NCERT बहुत इंपॉर्टेंट है, the Indian constitution the work कैसे कार्य करता है, आपके सामने ये स्टेटमेंट है, ये, ये कहाँ लिंक हो रहे हैं, देखो जीएस टू में लिंक हो रहे हैं, किस जगह लिंक हो रहे हैं डायरेक्टली मैं लिखा हूँ देखिएगा। उसके बाद यहाँ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपको कवर करने हैं ये भी यहाँ डिफाइन कर रखा है हम लोगों ने। तो यानी हर किसी NCERT को जब तक आप यूपीएससी के बिहाफ से, सिलेबस के बिहाफ से नहीं पढ़ोगे तब तक रामायण कथा ये सब महाभारत गीता चलती रहेगी और तुम्हारी रामायण महाभारत गीता बनती रहेगी। ना कोई जैसे कह सकते ना, पहले जो नाटक होते थे, नाटक होते इसलिए हैं, ध्यान रखना, उनको समझ नहीं आता कि स्टार्टिंग कहाँ से एंड हो रहा है, बस नाटक हो रहा है, समझ में मजा आ रहा है। ऐसे ही बहुत सारे इंस्टीट्यूट, बहुत सारे टीचर ध्यान रखना NCERT पढ़ाना स्टार्टिंग कर लेते हैं, खुद पढ़ना स्टार्टिंग कर देते हैं। It means मतलब उनको पता ही नहीं रहा होता है कि हम चीज़ें कैसे टैकल करनी चाहिए, राइट। भाई तुमको नॉलेज इकट्ठा करनी है। अब देखो क्लास नंबर यहाँ पे क्लास नंबर सिक्स की NCERT है पॉलिटिका, पॉलिटिका। अब इसमें टॉपिक का नाम क्या है, यानी सोशल एंड पॉलिटिकल लाइफ, यानी सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन एक है, सात में दो है, तीन आठ में तीन है। अब देखो यहाँ पे चार यूनिट दे रखी है, चार यूनिट है इसमें, एक यूनिट ये है, एक यूनिट ये है, एक यूनिट ये है। अब ये चार यूनिट में हम ये देखें कौन सा इंपॉर्टेंट है, तो भाई इसको तो पढ़ना ही नहीं है। अब इसको पढ़ना है तो इसको पढ़ना कैसे देखिएगा, ये भी हमें डिफाइन करना पड़ेगा कि कैसे पढ़ना है इसको। आओ देखते हैं, देखो रोल क्या है इसका। अगर हम डाइवर्सिटी के पॉइंट को देखा जाए तो यहाँ पे एग्जाम में मैंने आपको बता दिया जीएस फर्स्ट पेपर में यूनिट नंबर सिक्स जो है डायरेक्टली जो है यहाँ पर क्लास नंबर सिक्स की NCERT का चैप्टर नंबर वन से इंटरलिंक हो रही है देखिएगा। उसके बाद ये कहाँ लिंक करेंगे, जीएस के वन में यूनिट नंबर नाइन में लिंक करेंगे, जीएस के टू में यूनिट नंबर वन में लिंक करेंगे। तो जीएस के टू में, जीएस के वन में, जीएस के वन में कहाँ कहाँ लिंक हो रही है, डायरेक्टली अटैक कर दिया। सपोज करो तुम्हारा एक कमरा है, इस कमरे में ध्यान रखना बहुत सा सामान रखा हुआ है और उसके बाद आपको पता नहीं कौन सामान कहाँ रखा हुआ है। जब आपको किसी चीज़ की नीड होगी तो क्या आपको मिल पाएगा? बोलेंगे सर नहीं। इसीलिए जब तक दिमाग में तुम जो नॉलेज को भेज रहे हो उस नॉलेज को sequence wise step by IAS के अकॉर्डिंग, सिलेबस के अकॉर्डिंग या एग्जाम के अकॉर्डिंग अगर अंदर नहीं भेजोगे तो वो रील मिल जाएगी, आपको नहीं पता क्या होता है। तो इसलिए जरूरी होता है कि उसको बार बार एक सीक्वेंस वाइज स्ट्रेटेजी बहुत जरूरी है एग्जाम के लिए। तो आपको दिखा दिया। अब मैं कहूँगा ये प्रश्न कैसे आए, टॉपिक नंबर यहाँ से, टॉपिक नंबर वन से देखिएगा, वन से क्लास नंबर सिक्स के NCERT से मैंने आपको ये डिफाइन कर दिया कि क्या से लिंक हो रहा है। फिर ऐसा नहीं मैं आपको ये दिखाऊँगा कि NCERT से प्रश्न कैसे आते हैं। आप मेंस में देखो 2019 में प्रश्न आया है, धर्मनिरपेक्षता के प्रति भारत संविधान के दृष्टिकोण से फ्रांस क्या सीख सकता है, विविधता के चार सांस्कृतिक तत्वों का वर्णन करिएगा, सांप्रदायिकता के बारे में प्रश्न पूछ रहा है, वैश्वीकरण के बारे में प्रश्न पूछ रहा है, विविधता की बात कर रहा है, यहाँ से परंपराओं की बात कर रहा है। ये 2020 में आया, 2020 में आया हुआ है, देखिए 2015 में आया हुआ है, 2019 में आया हुआ है। तो डायरेक्टली आपके सामने मैं ये भी लिंक करूंगा कि यहाँ से इस टॉपिक को कहाँ लिंक करना है। तो NCERT बहुत जरूरी है, ध्यान रखना, जरूरी नहीं है, बहुत जरूरी है। यदि आप हिंदू हैं तो गीता समझकर, मुस्लिम हैं तो कुरान समझकर, बाकी जो जितने भी सिख ईसाई जितने भी गुरु ग्रंथ या बाइबल समझकर NCERT को पढ़ना चाहिए। लेकिन दूसरी नीड बन जाती है कि पढ़ना कैसे चाहिए। जरूरी होता है कि आपके पास गाइडेंस अगर नहीं है, मेंटोर नहीं है, आपके पास कोच नहीं है, तो क्या होगा, हम वन टू वन पढ़ेंगे, पेज टू पेज पढ़ेंगे, कवर टू कवर पढ़ेंगे, जो मन करेगा अंडरलाइन करेंगे। बच्चे यही करते हैं, बाद में ही नहीं पता NOTES कैसे बनाते हैं, NOTES बनाने चाहिए नहीं बनाने चाहिए, कितना रीडिंग करनी चाहिए, कौन सा टॉपिक कहाँ से लिंक करें, टॉपिक कौन सा ना पढ़ें, कौन सा पढ़ें, ये बड़ी दिक्कत निकल के आती है। दुनिया कहती है पढ़ो पढ़ो, लेकिन ये नहीं पता क्या क्या पढ़ो, बस पढ़ो यार। तो ऐसे नहीं करना है। और भी टॉपिक अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे डायरेक्टली टॉपिक क्या हो जाएंगे, हिट। अब देखो यहाँ पे जो टॉपिक है टू गवर्नमेंट का, ये टॉपिक किससे यूनिट नंबर टू से लिंक हो रहा है। सिलेबस क्या है आपके पास, ये सिलेबस है, देख लीजिएगा। जीएस अगर बात करेंगे क्वेश्चन कैसे आए, देख लो क्वेश्चन आपके सामने ये लिख रखा है लोकल गवर्नमेंट का। अभी हमने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि यहाँ पे ये क्या है, लोकल गवर्नमेंट यूनिट नंबर थ्री है। अब इसके क्वेश्चन देख लीजिएगा, डायरेक्टली क्वेश्चन यहाँ देखने को मिल रहे हैं आपको। देखो क्वेश्चन नंबर ये रहा लोकल गवर्नमेंट, बताओ 2005 में, 2000 यहाँ पे क्वेश्चन 2018 में। तो कंटिन्यू जो टॉपिक है उस टॉपिक के साथ अगर NCERT नहीं पढ़ेंगे तो क्या होगा, आप एक भेड़ चाल में चलेंगे। भेड़ जो है एक भीड़ से आया है, भीड़ जो शब्द है, भेड़, भीड़ जो शब्द है वो भेड़ से आया है। देखिएगा आपको पता है झुंड में चलते ले जाएंगे, चाहे आप शेर के बच्चे हों, चाहे गधे के बच्चे हों, चाहे किसी के बच्चे हों, अगर भेड़ के झुंड में चले जाते हैं तो आप भीड़, भीड़ का हिस्सा बन जाएंगे। इसलिए उससे बच के रहना है, अपने आप को टू the point पढ़ना है, NCERT पढ़ने के तरीके सीखने हैं, तरीके सीखने के साथ उसको पढ़ने का तरीका सीखना है, हमें एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ना है, सिलेबस ओरिएंटेड पढ़ना है, ये बहुत सारी चीज़ें हैं। इसीलिए जिन बच्चों को लगता है कि NCERT पूरी कवर कर ली है, जिन बच्चों को लगता है कि यहाँ क्लास जो एंजॉय करना है, यहाँ पे आपको 2023 देना है, 2024 देना है, 2025 देना है, 2026 देना है, NCERT सबके लिए मस्ट है। आपने ट्वेल्थ टेंथ पास की है, आपने ट्वेल्थ पास की, आपने यूजी पास की, आपने पीजी पास की, कुछ भी कैसे मैटर नहीं करता। यूपीएससी की अंतर्गत जब आप जाओगे तो वहाँ आपकी कॉपी का आकलन किया जाएगा, आपकी पुस्तिका का आकलन किया जाएगा, ना कि आप किस धर्म से, किस समुदाय से, किस कैटेगरी से आते हैं, इससे कोई मैटर नहीं करता। तो मैटर करता है आपकी नॉलेज को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं। इसके लिए आपके सामने यहाँ पे NCERT का जो बैच है वो 10 जून से स्टार्ट हो रहा है। 10 जून से स्टार्ट हो रहा है, इंटरलिंक करके पढ़ाएंगे। आपने कभी NCERT ऐसी पढ़ी भी नहीं होंगी, अगर आपने पढ़ चुकी तब भी अगर आप ले लेते हैं तो आपको बहुत मजा आ जाएगा, क्योंकि इसकी फीस कितनी है, मात्र नौ सौ रुपये फीस रखी गई है, जहां पर आपको history, geography, economy, politics, NCERT पढ़ाई जाएंगी, साथ में उसको इंटरलिंक करके बताया जाएगा, क्वेश्चन कराए जाएंगे पीवाई को, prelims के कराए जाएंगे, मेंस के कराए जाएंगे, और आपके डाउट सेशन रहेगा और डायरेक्टली आप मुझसे टच रहेंगे। ये बहुत सारी फैसिलिटीज आपको इस बैच में मिलने वाली हैं। तो जिन लोगों ने अभी तक इसको ज्वाइन नहीं किया है तो आप एक काम कर सकते हैं, आप जाइएगा lvias पे, lvias application play store download कर लीजिएगा, वहाँ पे ncert का बैच अभी चल रहा है, तो जिसको दस, दस जून से हम लोग दस जून से हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। टाइमिंग हम डिसाइड कर देंगे और मिनिमम टाइमिंग में इसको हम लोग कवर करेंगे। साथ में देखा जाए कंसेप्ट बिल्डिंग प्रोग्राम हम लोग सेट करेंगे। इट मीन्स मतलब जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ पे हमें कैसे कैसे क्या क्या पढ़ना होता है, ये सारी चीज़ें मैं आपके सामने बता रहा हूँ। तो यही चीज़ें आप सोच लीजिएगा कि अगर हम इन टॉपिकों से ये जान लें कि ये टॉपिक है और हमें ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो हमें कवर करने हैं और किस सापेक्ष में कवर करने हैं, अगर ये भी हम लोग जान लें तो फिर क्या होगा, हमारे लिए सब चीज़ें ईजी बन जाएँगी। तो दोस्तों जिन लोगों ने अभी ज्वाइन नहीं किया ज्वाइन कर लीजिएगा। दूसरी बात, हमारे पास जो अभी आंसर राइटिंग जो है पाँच जून से स्टार्ट हो रहा है, पाँच जून से आंसर, आंसर राइटिंग स्टार्ट हो रहा है। चाहे आप यूपीपीसीएस दे रहे हो, बीपीएससी दे रहे हो या फिर आरएएस दे रहे हो, कोई भी एग्जाम दे रहे हो या फिर यूपीएससी कोई भी एग्जाम दे रहे हो सिविल सर्विस का, तो उसके लिए आंसर राइटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। नॉलेज का रोल थर्टी फोर्टी परसेंट है, बाकी रोल जो है आपके स्मार्ट वर्क का है। इसलिए जिन बच्चों ने अभी इनरोल नहीं किया है, आपको प्ले स्टोर पे lvias को डाउनलोड कर लेना है और वहाँ जाने के बाद वहाँ पे आपको एक मिल जाएगा, वहाँ ज्वाइन कर लीजिएगा, जो सबके लिए क्या है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं ncert के साथ। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि ncert जब तक आपको पढ़ने का तरीका आपको नहीं आएगा तब तक आप ncert को अच्छे तरीके से बिल्ड नहीं कर पाएंगे। कौन-कौन सी किताब पढ़नी है, कैसे चीज़ें करनी है और उसमें से क्या निकालना सिलेबस के अकॉर्डिंग, सारी चीज़ें मैं आपके सामने इस पूरे बैचेस में वन टू वन करके मेंटरशिप के रूप में आपके सामने काम करूंगा। तो ठीक है, ऑल द बेस्ट। कैसी लगी चर्चा एक बार कमेंट करिएगा, एंजॉय करिएगा, लेकिन हाँ बेसिक नीड जरूर जो है होती है यूपीएससी की, उसको पूरी करते रहिएगा। All the best, love you all, bye bye, take care.